हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Shaifaly Girdharwal और आप देख रहे हैं Consultease. और आज हम सबसे पहले देखते हैं G S T R two का live demo, जो कि इस वक्त सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए फाइल करना। और G S T R one जिन लोगों ने टेंथ तक फाइल नहीं की उसकी लास्ट डेट तक, अब उन लोगों को वेट करना पड़ेगा इक्कीस दिन तक, यानी सीधे बयालीस सौ रुपये की पेनल्टी उस पर आएगी। साथ ही G S T में एक और ड्रैकोनियन प्रोविज़न है जो आप ध्यान रखें अभी तक भी और फ्यूचर में भी, कि आप जो टैक्स का पेमेंट कर रहे हैं, आप जो क्रेडिट ले रहे हैं, उसके लिए आप तब एलिजिबल होते हैं जब आप रिटर्न फाइल करते हैं। तो यानी कि अगर आप रिटर्न फाइल नहीं करते तो फिर आपका सारा का सारा क्रेडिट पेंडिंग रहेगा। यानी कि आपकी ड्यू अगर एक लाख की है और आपका पचास हज़ार का क्रेडिट है, आपने रिटर्न नहीं फाइल की तो आपकी ड्यू एक लाख की ही खड़ी रहेगी। मतलब क्रेडिट ऑटोमेटिकली एडजस्ट नहीं होता। क्रेडिट तब एडजस्ट होता है जब हम रिटर्न फाइल करके उसको एडजस्ट करते हैं। तो आप पे जो इंटरेस्ट की लाइबिलिटी आएगी वो आपकी फुल अमाउंट पे आएगी। तो थोड़ा सा उस प्रोविज़न का आपको ध्यान रखना है। बाकी काफ़ी सारे प्रोविज़न चेंज हो गए हैं फ्यूचर में, आने वाले फ्यूचर के लिए, यानी कि जो क्वार्टर हमारा स्टार्ट हो रहा है अक्टूबर से ऑनवर्ड्स, अक्टूबर, काफ़ी सारे प्रोविज़न हमारे चेंज भी हो गए हैं, जिसके कुछ वीडियोस हमने बीच में बनाए भी हैं। अब पहले आज हम लोग एक बार देख लेते हैं कि G S T R two हमें किस तरीके से फाइल करनी है। जैसे जैसे आपके जो सप्लायर्स हैं वो अपने G S T R one file करना शुरू कर देंगे, उनका डेटा आपके जी एस टी आर के पोर्शन टू ए में रिफ्लेक्ट होना शुरू हो जाएगा। साथ ही जैसे वो डेटा अपलोड कर रहे हैं, मतलब G S T R one का डेटा उन्होंने अगर अपलोड किया but G S T R one file नहीं किया, तो भी आपको डेटा आप देख सकते हैं अपने G S T R two A में। और साथ में आपको स्टेटस भी दिखाएगा कि उन्होंने भी अपनी रिटर्न फाइल कर दी है या नहीं कर दी है, तो आप यहाँ से फॉलो अप कर सकते हैं। तो लास्ट डेट आ गई है, मान लो आपको दिख रहा है कि मेरे कुछ सप्लायर्स ने नहीं किए, तो आप उनको बोल सकते हैं फॉलो अप करके कि आप प्लीज़ रिटर्न फाइल कर लो। या फिर ज़्यादा समझदारी इसमें है कि आप G S T R two A में पहले डेटा देख के उसको वेरीफाई कर लो, और अगर वो ठीक है तो अपने सप्लायर को आप ग्रीन सिग्नल दे सकते हो कि ठीक है मेरी तरफ से डेटा करेक्ट है एकदम, तो अभी आप रिटर्न फाइल कर दो फाइनल। इसके अलावा G S T R two A में आपको सिर्फ डेटा देखना है, देखने का राइट दिया गया है, उस पर एक्शन लेने का जो राइट है वो G S T R two में ही आपको दिया गया है। तो एक बार आप देख सकते हैं कि G S T R two में हमें किस तरीके से डेटा दिखाई देगा। तो हम लोग डैशबोर्ड पे जाएंगे, जैसे कि हमेशा जाते हैं डैशबोर्ड पे। आप रिटर्न्स के डैशबोर्ड पे जाएंगे। रिटर्न्स के डैशबोर्ड से मैं यहाँ पे अभी सेलेक्ट कर लेती हूँ जुलाई, अभी सिर्फ जुलाई की रिटर्न है। इसके बाद आप G S T R two पे जाके प्रिपेयर ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे। अगर आप ऑफलाइन जाएँ तो ऑफलाइन भी प्रिपेयर कर सकते हैं, लेकिन समझने के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं अभी सिर्फ ऑनलाइन प्रिपेयर वाला आपका कवर करूंगी। यहाँ पे आपका सबसे पहला एडिंग है थ्री एंड फोर है, यानी कि जो मैंने इन्वर्ट सप्लाईज ली हैं या जो मेरी रिवर्स चार्ज वाले भी हैं वो।
जैसे ही आप इसको ओपन करोगे, तो कुछ लोगों के साथ ही हो रहा है कि अभी यहाँ पे डेटा ठीक से रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा है, मतलब आप टू पे जा रहे हैं तो डेटा नहीं आ रहा है, या फिर क्या हो रहा है, आप टू ए पे तो डेटा दिखा रहा है बट टू में नहीं दिखा रहा। थोड़ा रिफ्रेश करें, थोड़ा वेट करें तो आपका डेटा वैसे रिफ्लेक्ट यहाँ पे हो जाएगा। अब आप देख सकते हैं कि आपको G S T N wise एक लिस्ट दिखाई दे रही है जिसमें आपके जितने जितने G S T N से जितनी सप्लाईज दी गई हैं वो सबके सब आपको यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। इनमें आप देख रहे हैं कि बाद में आपको एक बटन दिखाई दे रहा है, मतलब जैसे एक पेन जैसा सिंबल दिख रहा है जो जनरली हम लोग एडिट के लिए यूज करते हैं। साथ ही आप इनको सेलेक्ट भी कर सकते हैं और जब आप इसमें नीचे स्क्रॉल करेंगे तो सबसे नीचे इस लिस्ट के आपको चार ऑप्शंस दिखेंगे, एक्सेप्ट, रिजेक्ट और कीप पेंडिंग, मतलब पेंडिंग। आपको अगर मॉडिफाई करना है तो आपको इस पेन वाले आइकन पे क्लिक करना है, तो यहाँ से आप अपना डेटा मॉडिफाई कर सकते हैं। लेकिन जैसे कि आप अभी अपनी स्क्रीन पे देख भी रहे हैं कि हम सब कुछ मॉडिफाई नहीं कर सकते, बाकी सारे के सारे जो डेटा है वो फ्रीज किए गए हैं। सिर्फ इसमें एक ही हमारा सेल है, एक ही कॉलम है हमारा जिसको भी ओपन रखा गया है एडिट करने के लिए, तो आप सिर्फ इतना ही एडिट कर सकते हैं इसमें। इसको एडिट करने के बाद आप सेव करेंगे तो आपका डेटा यहाँ पे चेंज हो जाएगा। अगर आपको एक्सेप्ट, रिजेक्ट या पेंडिंग में से कुछ करना है तो आप जो लिस्ट है उसको से मतलब सीधा सेलेक्ट करके आप इकट्ठे बहुत सारे इनवॉइसेस को भी कर सकते हैं। तो वहीं से आप इकट्ठे सेलेक्ट करके सीधा जैसे एक्सेप्ट पे क्लिक कर सकते हैं या दस इनवॉइस को सेलेक्ट करके आप रिजेक्ट पे क्लिक कर सकते हैं। तो वहीं से आप बल्क एक्शन भी ले सकते हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि एक हज़ार इनवॉइस है तो आपको सारे एक हज़ार को एक एक ओपन करके करना पड़ेगा, आप बल्क में भी यहाँ पे एक्शंस ले सकते हैं और आगे जाके बल्क एक्शन और भी ज़्यादा इंप्रूव भी होंगे, क्योंकि गवर्नमेंट भी अभी एक्चुअली ऑब्जर्व कर रही है कि G S T R two का रिस्पॉन्स किस तरीके से आता है, क्या एरर्स आती हैं, क्या इश्यूज आते हैं। उसके बाद फॉर्म अपने आप थोड़ा सा अपग्रेड हो जाएगा धीरे धीरे with the passage of time. अब तक भी काफ़ी चीज़ों में काफ़ी इंप्रूवमेंट आए हैं, तो I hope कि आगे भी इसमें काफ़ी इंप्रूवमेंट आएंगे। तो यहाँ से आप अपने सारे इनवॉइसेस को चेक करके उनको सेलेक्ट कर सकते हैं, आप उनमें ऐड कर सकते हैं इनवॉइस। इसके अलावा अगर आपका कोई ऐसा डेटा है जो आपके सप्लायर ने ऑल टुगेदर एंटर ही नहीं किया, या अगर मेरे किसी सप्लायर ने रिटर्न बिल्कुल भी नहीं फाइल की, तो उसका इनवॉइस मुझे टू ए में तो दिखेगा उसका डेटा अपलोड किया हुआ अगर उसने कुछ किया है तो, लेकिन मुझे टू में बिल्कुल भी नहीं दिखाई देगा। और टू में नहीं दिखाई देने का मतलब है कि मैं उस पर एक्शन तो ले ही नहीं पाऊंगी, क्योंकि जब तक वो टू में नहीं है तो मैं उस पर कोई एक्शन नहीं ले पा रही हूँ। तो फिर उस केस में आप उसको ऐड इनवॉइस करके भी ऐड कर सकते हैं। मतलब अगर मेरे सप्लायर ने कोई भी डेटा ऐड ही नहीं किया तो आप उसको अपनी साइड से ऐड कर सकते हैं। उसको ऐड करने के बाद आपका प्रोविजनली वो एक्सेप्ट हो जाएगा, मतलब उसका भी क्रेडिट आपको इस महीने के लिए मिल जाएगा। बट उसके बाद आपकी ये जिम्मेदारी होगी कि आप अपने सप्लायर से रिटर्न फाइल कराएं। आप जो कुछ यहाँ पे चेंज करेंगे G S T R two में, वो दो दिन तक आपके जो सप्लायर है उसको भी वापस दिखाई देगा, तो उसको दो दिन की विंडो है। तो कुछ गलती अगर उसने यहाँ पे कर दी, एक्चुअली बहुत सारे लोगों का एक क्वेश्चन था कि मैंने G S T R one file करते हुए ये गलती कर दी, इनवॉइस गलत हो गया, G S T N गलत हो गया, या कुछ लोगों के साथ ये भी प्रॉब्लम थी कि इनवॉइस दो बार आ रहे थे कि मैंने एक बार अपलोड किया चार सौ इनवॉइस लेकिन आठ सौ बन गए, दो बार रिफ्लेक्ट हो रहा है। काफ़ी सारी एरर्स देखो पोर्टल पे हो सकती हैं। तो आप लोगों को G S T R one की गलतियों के लिए ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि G S T R two में अल्टीमेटली आपका डेटा फाइनल तब होगा जब G S T R two में आपका रिसिपिएंट उनको एक्सेप्ट करेगा। अगर उसने एक्सेप्ट नहीं किया, आपने कोई गलत डेटा भी डाला डाला हुआ है, तो आप जब आपका सप्लायर, आपका रिसिपिएंट उसको रिजेक्ट कर रहा है G S T R two में, तो आप उसके रिजेक्शन को एक्सेप्ट कर लो। तो वहां पे आपको दो दिन की विंडो दी गई है कि मेरे let's suppose recipient ने अगर बोल दिया कि हाँ ये गलत है या उसमें कुछ उसने एंटर करके कुछ मॉडिफिकेशन किया है, तो मैं उस मॉडिफिकेशन को एक्सेप्ट कर लूँ, तो आपकी कोई गलती रही भी थी G S T R one file करते हुए तो अपने आप ठीक हो जाएगी, तो वो इशू यहाँ पे रिजॉल्व हो जाएगा। तो G S T R one की जो मिस्टेक्स हैं वो आप इस तरह यहाँ पे करेक्ट करा सकते हैं अपने सप्लाई अपने रिसिपिएंट के साथ मिलके। Then next इसमें कॉलम है import of inputs and capital goods और inward supplies from the S E Z. Import के केस में क्योंकि मेरा सप्लायर रजिस्टर्ड नहीं होता है, क्योंकि वो दूसरी कंट्री में बैठा है, तो इस केस में मेरे पास क्या होगा, उसका कोई भी डेटा ऑटो रिफ्लेक्ट होके नहीं आएगा। तो यानी कि इस केस में पूरा डेटा मुझे एंटर करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप अपना डेटा एंटर कर सकते हैं। जब आप इसको खोल के भी देखेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे लिखा होगा ऐड बिल ऑफ एंट्री। तो यानी कि इम्पोर्ट के केस में क्योंकि बिल ऑफ एंट्री होती है तो आप यहाँ पे बिल ऑफ एंट्री ऐड कर सकते हैं। आप क्लिक करेंगे ऐड बिल ऑफ एंट्री पे तो आपकी बिल ऑफ एंट्री की विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगी। तो आप यहाँ पे बिल ऑफ एंट्री की डिटेल्स एंटर कर सकते हैं इम्पोर्ट पे। ऑल्दो गवर्नमेंट ने ये बोल दिया है कि जो लोग मर्चेंट एक्सपोर्टर्स हैं या जिन लोगों के पास ई पी सी जी लाइसेंस था या जो लोग एलिजिबल थे ड्यूटी फ्री इंपोर्ट करने के लिए या ड्यूटी फ्री प्रोक्योरमेंट करने के लिए बेसिकली, तो वहाँ पे गवर्नमेंट ने बोल दिया कि उनको इंपोर्ट पे टैक्स देने की ज़रूरत नहीं है, पहली चीज़। और दूसरी चीज़, जो लोग मर्चेंट एक्सपोर्टर्स भी हैं वो लोग भी अब जो परचेज है उसको point one percent G S T पे करके परचेज कर सकते हैं। लोकल एक्सपोर्टर्स के लिए एक पूरा रिलीफ पैकेज आया है जिसपे हम लोगों ने एक सेपरेट वीडियो किया भी है, तो आप डिटेल्स के लिए वहाँ पे रेफर कर सकते हैं हमारे चैनल पे उसी वीडियो पे। Then यहाँ पे आप देखेंगे बिल ऑफ एंट्री में आपको पोर्ट कोड डालना है, बिल ऑफ एंट्री नंबर, उसकी डेट और टैक्स रेट्स की पूरी डिटेल्स आपको, जैसे कि आप बाकी सब इनवॉइसेस की डालते हैं बिल्कुल वैसे ही वो डिटेल आपको यहाँ पे डालनी है। ये था एक्सपोर्ट इंपोर्ट ऑफ गुड्स के केस में। तो जहाँ पे मेरा इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज है वहाँ पे क्योंकि इनवॉइस ही बनता है उस केस में बिल ऑफ एंट्री नहीं होता, वो डिटेल्स मुझे फोर सी टेबल में डालनी है। तो भी आप फोर सी टेबल के अंदर देख सकते हैं कि क्या क्या फील्ड मुझे उसके अंदर एंटर करने हैं।
तो ये सारे के सारे फील्ड्स आप एंटर करेंगे यहाँ पे। इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज के केस में बिल ऑफ एंट्री नहीं होगी, वहाँ पे हमें इनवॉइस की ही डिटेल्स एंटर करनी होंगी बेसिकली। Then next हमारा है debit and credit notes for the supply from registered person. अभी डेबिट और क्रेडिट नोट्स की ज़्यादा डिटेल नहीं होगी क्योंकि पहली ही रिटर्न हमारी GST की जा रही है, बट आने वाले रिटर्न्स में आपको डेबिट नोट और क्रेडिट नोट्स की जो डिटेल है वो भी यहाँ पे शो करनी होगी। अच्छा, आपके जो सप्लायर हैं उन्होंने जो डेटा आपका डाला होगा डेबिट नोट क्रेडिट नोट का, वो आपको ऑटो रिफ्लेक्ट होगा यहाँ पे। जैसे आपको पहले हेडिंग में हो रहा था थ्री और फोर वाले में, बिल्कुल वैसे ही आपको यहाँ पे भी डेटा ऑटो रिफ्लेक्ट होके आएगा डेबिट नोट क्रेडिट नोट का। ध्यान रखिए GST में डेबिट नोट और क्रेडिट नोट को इश्यू करने का राइट सिर्फ सप्लायर को है, बायर को उस डेबिट नोट या क्रेडिट नोट को सिर्फ एक्सेप्ट करना है। तो अगर आपको माल वापस करना है तो आपको अपने सप्लायर को बोलना होगा कि वो ही क्रेडिट नोट इशू करे, आप क्रेडिट नोट इशू नहीं कर सकते। तो क्रेडिट नोट जैसे इनवॉइस एक डॉक्यूमेंट होता है सप्लायर का, इसी तरह क्रेडिट नोट भी और डेबिट नोट भी एक डॉक्यूमेंट होंगे सप्लायर के। तो आपका सप्लायर नहीं कर रहा है तो आप उसको एंटर कर सकते हैं अपनी साइड से, लेकिन then उसकी जो फाइनल एक्सेप्टेंस है वो सप्लायर की साइड से ही हमारी आएगी। नेक्स्ट हमारा है inward supply from an unregistered supplier. सबसे ज़्यादा परेशान GST में इसी प्रोविजन ने किया है और आने वाले अक्टूबर मंथ से थर्टी फर्स्ट मार्च तक ये प्रोविजन गवर्नमेंट ने डेफर कर दिया है। ध्यान रखिए प्रोविजन को हटाया नहीं गया है लॉ से, सिर्फ डेफर किया गया है छः महीने के पीरियड के लिए। तो यानी कि इस साल हम लोग फिर भी कुछ कैश एक्सपेंसेस बुक कर पाएंगे। तो यानी कि उस पीरियड के लिए अक्टूबर से मार्च तक के लिए आपको अपने अनरजिस्टर्ड से परचेज पे रिवर्स चार्ज देने की जरूरत नहीं है। बट जो अभी हम रिटर्न फाइल कर रहे हैं वो क्योंकि जुलाई की है और जुलाई में प्रोविजन एप्लीकेबल था, तो जुलाई में आपने जितनी अनरजिस्टर्ड से परचेज की है वो सब आपको यहाँ फोर बी में एंटर करनी है। ऐड डिटेल्स पे हम क्लिक करेंगे और उससे रिलेटेड जो डिटेल्स हैं वो हम लोग यहाँ पे फिल करेंगे। सप्लायर का नाम, ध्यान रखिए सप्लायर का नाम देना है आपको, लेकिन जब आप ऐसे सप्लायर से परचेज कर रहे हैं तो प्लीज़ आप उसका आधार कार्ड या पैन कार्ड कुछ लीजिए अपनी सेफ्टी के लिए, क्योंकि अगर ऐसे बहुत सारे लोग आपको सप्लाई करते हैं अनरजिस्टर्ड सेलर्स, तो कल को आपको उनकी आ, उनकी एग्जिस्टेंस को सब्सटेंशिएट करना पड़ सकता है, क्योंकि आपको हो सकता है वो कुछ भी नाम बता के चला जाए, बट कल अथॉरिटीज़ आपको बोल सकती हैं कि प्रूव कीजिए कि वो बंदा एग्जिस्ट करता है। तो आपके पास उनका कोई पहचान पत्र या कोई डॉक्यूमेंट ज़रूर होना चाहिए जिसके बेसिस पे आपने उसको अनरजिस्टर्ड सप्लायर माना है। तो उसका आधार कार्ड या पैन नंबर कुछ आपके पास होना चाहिए। ये आपकी अपनी सेफ्टी के लिए है, लॉ में ऐसा कहीं नहीं लिखा, ये भी मैं क्लियर कर दूं क्योंकि कल आप ये ना बोले कि लॉ में कहाँ लिखा है। ये सिर्फ आपकी अपनी सेफ्टी के लिए है, लॉ में ऐसा कहीं नहीं लिखा है।
इनवॉइस नंबर आपको यहाँ पे लिखना है। इनवॉइस इस केस में क्योंकि आपने खुद ही बनाया होगा अनरजिस्टर्ड का, तो वो नंबर आपको डालना है। इनवॉइस की date, total invoice value, place of supply आपको एंटर करना है और साथ में टाइप जो है सप्लाई का वो आपको एंटर करना है। जैसे ही आप इसको करेंगे तो आप देखेंगे कि नीचे एक ड्रॉप डाउन लिस्ट आपकी ओपन हो जाती है अलग अलग टैक्सेस की, टैक्स रेट जितने भी डिफरेंट डिफरेंट हैं। यहाँ पे आप जो भी उससे रिलेवेंट डिटेल्स हैं वो आप फिल कर लेंगे। Then next आपको यहाँ पे फिल करनी है debit note, credit note for unregistered supplier. तो अनरजिस्टर्ड सप्लायर से भी जो आपने डेबिट नोट और क्रेडिट नोट इशू किए हैं, क्योंकि आपने किए होंगे आ, उनके बिहाफ पे भी, तो ऑल्दो लॉ ने इनवॉइस आपको बनाने के लिए कहा है, debit note credit note supplier के आपको बनाने के लिए नहीं बोला है, बट स्टिल उनकी भी डिटेल्स आपको यहाँ पे देनी होंगी। इसके बाद इसका सेकंड पार्ट आ जाता है। जो हमारा फर्स्ट पार्ट था वो कवर करता था mainly B to B supplies को, यानी कि बी टू बी से मैंने बिजनेस से जो परचेज करी, इंडिया से बाहर से परचेज की उन सबको, या अनरजिस्टर्ड से जो परचेज की उनको। जो मेरा नेक्स्ट पार्ट है इसका वो कुछ अलग टाइप की इनवर्ट सप्लाईज को कवर करता है, जो जनरली पहले हमें देने की जरूरत नहीं थी, लेकिन किस किस को वो कवर करता है वो हम एक बार देख लेते हैं। आपने जब G S T R three भी भरी होगी तब भी हमने ये डिटेल्स ऐसे फिल की थी, तो वहाँ पे अगर आपने डेटा फिल किया था तो यहाँ पे भी आप इजीली कर सकते हैं। Supplies from composition taxable person and other exempted nil rated non G S T supply, बिल्कुल थ्री बी वाली टेबल है, थ्री बी में आपके पास सेम टेबल थी। तो आपको कंपोजिशन टैक्सेबल पर्सन से जो इनवर्ट सप्लाई आई मुझे कैसे पता चलेगा, क्योंकि वो आपको बिल ऑफ सप्लाई देगा, आपको कंपोजिशन डीलर इनवॉइस नहीं दे सकता, और जो वो बिल ऑफ सप्लाई देंगे उस पर बाकायदा लिखा होता है कि वो कंपोजिशन डीलर है और वो टैक्स कलेक्ट करने के लिए एलिजिबल नहीं है। ऐसा लॉ में कंपलसरी है उनके लिए लिखना अपने bill of entry bill of supply पे। Then same provision exempted का भी है, अगर आपको कोई एग्जेम्प्टेड किसी ने सेल की होगी तो उन्होंने भी आपको इनवॉइस की जगह बिल ऑफ सप्लाई इशू किया होगा और उस पर लिखा भी होगा, और तो उनको लिखने की रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन टैक्स फिर वहाँ पे जीरो लिखा गया होगा। Then nil rated nil rated supply G S T में फिलहाल कोई नहीं है। एक ये भी एक कंफ्यूजन है, एक एग्जेम्पशन नोटिफिकेशन है जिसमें सारे के सारे एग्जेम्प्टेड सप्लाईज की लिस्ट दी गई है, उसमें शायद कुछ जगह पे नील लिखा हुआ है, तो कई लोगों का ये क्वेश्चन होता है कि ये एग्जेम्प्टेड है या नील है। आपको ये ध्यान रखना है जो वो नोटिफिकेशन इशू हुआ है वो section eleven of C G S T act and section six जो कि कॉरेस्पॉन्डिंग है सेक्शन इलेवन का, उस सेक्शन के अंदर इशू किया गया है, और वो सेक्शन सिर्फ एग्जेम्प्टेड की बात करता है, अंदर उसमें कुछ भी लिखा है, लेकिन क्योंकि वो आया उस सेक्शन के अंदर है जो कि एग्जेम्प्टेड सप्लाई की आ, किसी भी सप्लाई को एग्जेम्प्ट करने के लिए गवर्नमेंट को राइट देता था कि भाई सेक्शन बोलता क्या था, एनेबलिंग प्रोविजन था जो गवर्नमेंट को बोलता था कि अच्छा आपको किसी चीज़ को एग्जेम्प्ट करना है तो आप प्रिस्क्राइब करके ला सकते हो, तो गवर्नमेंट प्रिस्क्राइब करके ले आई, तो क्योंकि उस सेक्शन में लाई है तो वो एग्जेम्प्टेड ही मानी जाएंगे। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से मैं देखूँ तो नील रेटेड सप्लाई कोई भी नहीं है अभी GST में। Then इसमें जो आपकी नॉन GST सप्लाई है उसमें पेट्रोलियम और अल्कोहलिक लीकर दो सप्लाई हमारी है जो कि भी नॉन GST है, वो हमें डालनी है डिटेल यहाँ पे इनवर्ट सप्लाईज की। Then ten फर्स्ट एंड टेन यानी कि advance amount paid for reverse charge supply. तो आपने रिवर्स चार्ज वाली सप्लाई के लिए जो एडवांस अमाउंट पे की, यहाँ पे फर्क क्या पड़ेगा? फर्क ये पड़ेगा कि जो एडवांस की अमाउंट है वो रिवर्स चार्ज के केस में जैसे आपने पेमेंट किया आपको लाइबिलिटी आ गई टैक्स पे करने की, और जो आपने मतलब ये एक्चुअली फिर आपकी परचेज में आएगा। जहाँ पे रिवर्स चार्ज वाले केस में मैं पे कर रही हूँ अमाउंट, वो मेरी परचेज का पार्ट है, क्योंकि नेचुरल सी बात है कि सप्लायर से मैंने उसको लिया तो एडवांस भी मैंने ही पे किया होगा एज ए रिसिपिएंट, वो मुझे यहाँ करना है। इसका एडजस्टमेंट जो है मुझे वो नेक्स्ट टेबल में करना है, मतलब टेन आई और टेन बी में। एक्चुअली टेन को उन्होंने दो पार्ट्स में कर दिया, ten A and ten B, तो वहाँ पे आपको उसको दो हिस्सों में करना है। ध्यान रखिए, मैं आपको एक बार थोड़ा सा प्रोविजन क्लियर कर देती हूँ। जहाँ पे आपको एडवांस पे टैक्स देना पड़ा, let suppose दस लाख की परचेज थी, दस लाख की परचेज में मैंने पाँच लाख रुपए एडवांस दे दिए थे, तो आप आज की डेट में उस पाँच लाख पे एडवांस पे टैक्स पे कर दोगे, लेकिन आपका जो रिसिपिएंट है वो उसका क्रेडिट यूटिलाइज नहीं कर पाएगा, क्योंकि क्रेडिट उसको तब मिलेगा जब इनवॉइस इश्यू हो जाएगा और साथ में गुड्स या सर्विसेज भी उसको रिसीव हो जाएंगी। तो हम लोगों को मतलब अभी उसका टैक्स पेमेंट तो करना है लेकिन उसका क्रेडिट नहीं मिलना है। अच्छा, जहाँ पे यू आर डी से परचेज है वहाँ पे फर्क क्या पड़ जाएगा, क्योंकि यू आर डी वाले पे टैक्स भी मैं ही पे कर रही हूँ, अदरवाइज तो केस हमारा चेंज हो जाता है। अगर मैं एक रजिस्टर्ड सप्लायर से बात करूँ तो रजिस्टर्ड सप्लायर के केस में क्या होता है कि सप्लायर अपने आप एडवांस पे टैक्स पे कर देगा, टैक्स तो उसी को पे करना था, तो सप्लायर को मैंने एडवांस दिया, सप्लायर ने उस पर टैक्स पे कर दिया, मैं उसका क्रेडिट नहीं ले पा रही हूँ क्योंकि मैंने अभी सर्विस को रिसीव नहीं किया या मैंने अभी गुड्स को रिसीव नहीं किया है और साथ में इनवॉइस नहीं है, मतलब सारी जो इनपुट क्रेडिट लेने की कंडीशंस थी वो फुलफिल नहीं हो पाई है। लेकिन रिवर्स चार्ज वाले केस में क्या है कि मैं रिसिपिएंट हूँ, मैं ही टैक्स पे कर रही हूँ और मुझे ही उसका क्रेडिट भी लेना है, तो यहाँ पे इसलिए मुझे उसको खुद ही एंटर करना है, खुद ही टैक्स पे देना पे करना है और मुझे वेट करना है अपने आप टैक्स पे करके कि जब मुझे गुड्स रिसीव हो जाएंगी उसके बाद, तो हो सकता है कि सब्सिक्वेंट मंथ हो या एक महीने बाद, दो महीने बाद, दस महीने बाद, कभी भी जब गुड्स या सर्विसेज आपको रिसीव हो जाएंगी उसके बाद आप उसको यूटिलाइज करोगे। तो फर्क हमें समझना है, रिवर्स चार्ज वाले केस में मुझे उसका टैक्स पे करना है लेकिन क्रेडिट को खुद ही होल्ड करके रखना है, राइट। और जहाँ पे आपका फॉरवर्ड चार्ज वाला केस है, सप्लायर टैक्स पे करेगा, मुझे रिफ्लेक्ट भी होगा लेकिन मैं ही क्रेडिट होल्ड करके रखूंगी, और थोड़ा सा डिफरेंस हो जाएगा वहाँ पे। Then next column में आपको इनवर्ट सप्लाई की एच एस एन समरी देनी है, पहले भी हम लोग दे चुके हैं G S T R three B में। इनपुट टैक्स रिवर्सल या रिक्लेम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इनपुट टैक्स का रिवर्सल हम में से काफ़ी लोग अभी कर नहीं रहे हैं क्योंकि हमें समझ नहीं आ रहा है कि इसका मतलब क्या है। डिफरेंट डिफरेंट रूल्स हैं जो आपको रिवर्सल के लिए बोलते हैं और उन सारे सारे डिफरेंट डिफरेंट रूल्स को यहाँ पे कवर किया गया है।
सेक्शन सेवनटीन फाइव में जितने भी आइटम्स कवर्ड हैं आपको उनका इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं मिलेगा। इसके लिए एक वीडियो हम इंग्लिश में ऑलरेडी डाल चुके हैं गौरव गुप्ता जी की, और एक वीडियो हम लोग हिंदी में उसके लिए अभी ज़रूर डालेंगे। गाइज एक चीज़ मैं आपको ज़रूर बोलूँगी, कोई वीडियो अगर इंग्लिश में भी आती है, ये मेरे अलावा किसी और एक्सपर्ट की भी आती है, तो प्लीज़ आप अपने कमेंट्स इतने डेरोगेटरी ना करें कि हमें वो फिर बुरा लगे देख के। कोई भी एक्सपर्ट अगर इस चैनल पे आ रहे हैं तो कहीं ना कहीं वो एक नॉलेज रखते हैं। अगर वो इंग्लिश में एक्सप्रेस कर रहे हैं इसका मतलब ये नहीं है कि उनकी नॉलेज ख़राब है, ये इसका मतलब ये नहीं कि चैनल चेंज हो गया है। जितने प्रोविजंस की वीडियो इंग्लिश में आई हैं, सेम हर वीडियो की ट्रांसलेशन हिंदी में भी पोस्ट की जाती है। तो प्लीज़ थोड़ा सा पेशेंस रखें किसी को भी कुछ भी कमेंट देने से पहले, क्योंकि जितने भी लोग यहाँ पे आते हैं, चाहे वो मैं हूँ चाहे कोई भी एक्सपर्ट हैं, all of them are very respected experts, और वो लोग बिना किसी लालच किए या बिना कुछ चार्ज किए फ्री में अपनी एडवाइजरी दे रहे होते हैं। Then सारे के सारे आपको जो यहाँ पे डिटेल्स हैं वो डालनी है, जितने भी हमारे रिवर्सल हैं सारे रिवर्सल्स पे, और उसके I T C कब कब हमें नहीं मिलेगा, एक सेपरेट वीडियो हम लोग हिंदी में फिर से पोस्ट करेंगे उसके लिए। तो ये रिवर्सल भी हमें केयरफुली करने हैं। Then सबसे लास्ट है हमारा, अगर कोई I S D से हमें क्रेडिट रिसीव हो रहा है तो वो आपका यहाँ रिफ्लेक्ट हो जाएगा I S D वाला क्रेडिट भी। T D S T C S के भी क्रेडिट यहाँ पे दिखेंगे वैसे आपको G S T R two A में, क्योंकि प्रोविजन गवर्नमेंट ने उनके पोस्टपोन कर दिए हैं, तो इसलिए भी आपको यहाँ रिफ्लेक्ट नहीं हो रही है, वो दो टेबल यहाँ से हटा ली गई हैं। बाकी ऐसे आपको टी डी एस और टी सी एस के प्रोविजंस आएंगे। तो ये हमारे G S T R two A का एक टू का एक पूरा ओवरव्यू है, किस तरीके से फाइल करनी है, किस कॉलम में क्या क्या जाएगा और किस तरह के इश्यूज आपको आ सकते हैं। बाकी आपकी जो भी इश्यूज, जो भी प्रॉब्लम आएंगी वो आप अपनी फीडबैक और अपने क्वेश्चंस के थ्रू हम तक पहुंचा सकते हैं। Now I am closing this video. साथ में आप अपने क्वेश्चंस हमें ट्विटर पे भी दे सकते हैं, आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं। Thank you so much for watching this video.